नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Piyush Ranjan, sir Ganga Ram hospital New Delhi में gastroenterologist हूँ। आपसे इस वीडियो में आज मैं liver cirrhosis में होने वाली एक कॉमन प्रॉब्लम hematemesis, यानी कि जब खून की उल्टी आती है उसके कारणों का और उसके इलाज के बारे में बात करूँगा। देखिए, liver cirrhosis में क्या होता है कि जब लिवर के अंदर स्टिफनेस बढ़ती है तो ब्लड फ्लो के दूसरे रास्ते बनते हैं और ये जब रास्ते फूड पाइप और स्टमक या स्मॉल इंटेस्टिन के आसपास होते हैं तो इससे जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो खून के चैनल्स फूड पाइप में या स्टमक में बन जाते हैं, इनको वेरिसेस कहते हैं। फूड पाइप में यदि ये वेन्स हो तो इसको इसोफेजियल वेरिसेस कहते हैं, अगर स्टमक में ये वेन्स हो तो इसको गैस्ट्रिक वेरिसेस कहते हैं, और यदि इंटेस्टाइन के किसी दूसरे पार्ट में ये वेरिसेस हो तो इनको एक्टोपिक वेरिसेस कहते हैं। इसके अलावा खून की बड़ी नसों के अलावा कई बार एक चेंज होती है जो इंटेस्टाइन की इंटरनल लाइनिंग में दिखती है, इसको गैस्ट्रोपैथी कहते हैं। अगर ये स्टमक में हो, पोर्टल हाइपरटेंसिव गैस्ट्रोपैथी, शॉर्ट में हम इसको पीएचजी कहते हैं, और अगर ये इंटेस्टाइन में हो तो इसको एंट्रोपैथी कहते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन में भी हो सकती है उसको कोलोपैथी कहते हैं। तो ये सारी बीमारियां होती हैं जिनसे या तो उल्टी में खून आ सकता है यदि फूड पाइप और स्टमक में हो, और इंटेस्टाइन में होने पर ये ब्लड लैट्रिन में आ सकता है, जो कि अनकॉमन चीज़ है। तो सबसे कॉमन कारण जो कॉम्प्लिकेशन होता है इसका इसोफेजियल और गैस्ट्रिक वेरिसेस का, ये उल्टी में खून आता है। 30 से 40% लोगों को liver cirrhosis पहली बार तभी पता चलता है जब उनको उल्टी में खून आता है, यानी कि उसके पहले कोई लक्षण नहीं हो। और ये पोर्टल हाइपरटेंशन यानी कि जो खून की नसें इंटेस्टाइन की हैं उसमें प्रेशर बढ़ने के कारण इससे ब्लीडिंग होती है। ये एक बड़ा ड्रामेटिक सिम्टम है, पेशेंट बहुत सिक होते हैं, ज़्यादातर ब्लड प्रेशर कम होना और दूसरी कॉम्प्लिकेशंस उसमें होती है। तो इसमें जब भी इस तरह की चीज़ होती है, जब एक्टिव ब्लीडिंग चल रही है तो इसमें दाखिल होना, कई बार आईसीयू में एडमिशन की ज़रूरत होती है। और फूड पाइप से अगर दिख रही है ब्लीडिंग तो उसको हम एंडोस्कोपी के ज़रिए, उस पर रबर बैंड जैसी चीज़ होती है जिसको लगाते हैं, इसको एंडोस्कोपिक वेरिसियल लाइगेशन यानी कि ईवीएल कहते हैं, और उसके ज़रिए वो ब्लीडिंग रुक जाती है। अगर गैस्ट्रिक वेरिसेस दिख रही हो तो उस पर हम ग्लू इंजेक्शन करते हैं। ग्लू इंजेक्शन के अब कई सारे एडवांस टेक्निक्स हैं जिसमें एक एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड गाइडेड ग्लू और उसमें कॉइल्स भी डालते हैं। तो ये एक ग्लू और कॉइल होता है जो गैस्ट्रिक स्टमक वाली वेरिसेस के लिए होता है। अगर एक बार हम ब्लीडिंग को कंट्रोल कर लें, फिर हमें इसमें आगे क्या करना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है समझना। ब्लीडिंग का जैसे मैंने आपको बताया, पोर्टल हाइपरटेंशन मतलब जो प्रेशर बढ़ा है उसको कम करने के लिए भी दवाइयाँ होती हैं, तो ब्लीडिंग के स्टेज में भी उन दवाइयों को देते हैं। एक बार जब ये ब्लीडिंग रुक जाए तो इसमें आगे दो बातें समझना बहुत ज़रूरी है कि एक बार ये लगाने से ईवीएल में बैंड से ये ख़त्म नहीं होता। मैंने अपने अनुभव में देखा है कि बहुत सारे लोग समझते हैं कि एक बार लगा दिया, बार बार इसको क्यों करना। ये बहुत ही ज़रूरी है कि ये 3 से 4 सेशंस में पूरी ये रिपीटेड एंडोस्कोपी के ज़रिए इस वेन्स को हम पूरी तरह से जब ऑब्लिटरेट कर लेते हैं, ख़त्म कर लेते हैं, तभी जा कर के इससे ब्लीडिंग का रिस्क कम होता है। और इसमें बाद में सर्विलेंस की भी ज़रूरत है, एक बार नसें ख़त्म भी हो जाएं तो भी इसको आगे देखने की ज़रूरत पड़ती है। और इसके साथ में एक दवा दवा होती है जिसको हम बीटा ब्लॉकर कहते हैं, कार्वेडिलॉल और प्रोप्रानोलॉल, ये दो कॉमनली यूज दवाइयाँ हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं इसके अनुसार। तो जो एक स्थिति होती है कि ब्लीडिंग हुई, ब्लीडिंग रुक गई और उसके बाद क्या करना है ये मैंने आपको बताया। यदि ब्लीडिंग रुके ना तो जो ऑप्शंस होते हैं, फिर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन, इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है टिप्स। टिप्स के अंदर हम एक स्टील का स्टेंट होता है जो कि लिवर की वेन्स के अंदर जा कर के पोर्टल वेन और हिपैटिक वेन को कनेक्ट करते हैं, जिसके कारण ये प्रेशर कम हो जाता है और इससे ब्लीडिंग रुकती है। अगर अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग हो रही हो तो टिप्स एक लाइफ सेविंग ज़रिया है। तीसरी चीज़ होती है, एक तरह का स्टेंट होता है, यानी कि स्टील की जाली होती है जो कि हम फूड पाइप में डालते हैं और इसके ज़रिए इन वेन्स को डायरेक्टली कंप्रेस कर सकते हैं। तो ये चीज़ें प्राइमरी ट्रीटमेंट नहीं है, ये रेस्क्यू ट्रीटमेंट है अगर ब्लीडिंग नहीं रुक रही हो तो। ब्लीडिंग अगर सबसे कॉमन जो तरीका होता है एंडोस्कोपी के ज़रिए बैंडिंग और ग्लू का इंजेक्शन, नहीं रुक रही हो तो टिप्स या डेनिस एला स्टेंट कहलाते हैं। सर्जरी अब इसके लिए ज़्यादातर ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि टिप्स और डेनिस एला स्टेंट ये काफ़ी कारगर तरीके हैं और जब एक बार ब्लीडिंग रुक जाए तो फिर उसका आगे फॉलोअप एंडोस्कोपी और बीटा ब्लॉकर्स इन दवाइयों को लेना होता है। इन दवाइयों को रेगुलरली लेना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट का मॉनिटरिंग बहुत ज़रूरी और ज़रूरी होता है और लिवर के कॉम्प्लिकेशंस, जो दूसरे कॉम्प्लिकेशंस का ट्रीटमेंट है, ये साथ ही साथ चलना बहुत ज़रूरी होता है ताकि इसमें फर्दर दूसरे कॉम्प्लिकेशंस ना हो। इसके अलावा ये तो ट्रीटमेंट हो गया जब ब्लीडिंग आ रही हो तो। कई सारे ऐसे लोग होते हैं, इसोफेजियल वैरिसेस से ब्लीडिंग सारे लोगों को नहीं होती। अगर हंड्रेड सिरोटिक्स को अगर हम लें, सिरोसिस के मरीज़ों को, तो तीस से चालीस परसेंट को होती है शुरुआत में, जैसा कि मैंने बताया। तो बाकियों को अगर वैरिसेस हैं जिससे ब्लीडिंग नहीं हुई है तो क्या करना होता है? तो इसमें हमारे पास दो ऑप्शन है और दोनों इक्वली कारगर हैं। या तो हम दवा दें जो बीटा ब्लॉकर्स मैंने बताया, या एंडोस्कोपी के ज़रिए इसकी बैंडिंग करें। इसको कहते हैं प्राइमरी प्रोफिलैक्सिस, जिसका मतलब हुआ कि ब्लीडिंग हुई नहीं है पर भविष्य में ना हो, इसको रोकने का तरीका है। ज़्यादातर लोग बीटा ब्लॉकर्स प्रेफर करते हैं, पर यदि बीटा ब्लॉकर्स आप सहन ना कर पा रहे हो या वैरिसेस बहुत बड़ी हो जिससे ब्लीडिंग का खतरा हो, तो हम इसमें बैंडिंग भी कर सकते हैं। पेट के अंदर होने वाली जो नसें होती हैं, इसको इसका प्राइमरी प्रोफिलैक्सिस एक मुश्किल काम है क्योंकि ग्लू इंजेक्शन एक रिलेटिवली डिफ़िकल्ट प्रोसीजर होता है।
ये तो ये वेरिसेस हो गई, जिससे कि प्राइमरी प्रोफिलैक्सिस मतलब रोकने का तरीका और होने पर जब ब्लीडिंग हो जाए उसको कैसे ट्रीट करते हैं वो मैंने आपको बताया। दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताई गैस्ट्रोपैथी, ये सबसे कॉमन चीज़ होती है। इससे उल्टी में खून प्रायः नहीं आता है, थोड़ा थोड़ा खून रिश्ता रहता है जिससे खून की हल्की कमी होती है। और इसको अगर इसके ये ब्लीडिंग का ज़रिया है पीएचजी यानी कि पोर्टल हाइपरटेंसिव गैस्ट्रोपैथी, तो हम जनरली एक लेज़र होता है, argon laser, argon plasma coagulation कहते हैं, उसके ज़रिए उसको करते हैं, उसको बर्न करते हैं इन ब्लीडिंग पॉइंट्स को, जिससे कि ब्लीडिंग रुकती है। और जैसा कि बैंडिंग में होता है, एपीसी के भी मल्टीपल सेशंस चाहिए होते हैं, यानी फॉलोअप पे तीन से चार हफ्ते पे ये करना है जब तक कि ब्लीडिंग पूरी तरह से, ये नसें पूरी तरह से जो दिख रही हैं, ये स्मॉल वेन्स होती हैं जो कि ख़त्म ना हो जाएं। तो ब्लीडिंग liver cirrhosis का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। ब्लीडिंग अन डिफरेंट रीजन से हो सकती है, आंतों के अलग अलग पार्टों से हो पार्ट से हो सकती है। एक्टोपिक वेरिसेस एक अनकॉमन चीज़ है जिसके बारे में मैं ज़्यादा विस्तार से नहीं बताऊंगा अभी। उसका ट्रीटमेंट बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और ये अनकॉमन भी है और डिफ़िकल्ट भी होता है। तो ब्लीडिंग के लिए जो डायग्नोस्टिक टेस्ट और ट्रीटमेंट है, इसको अगर हम सिस्टमेटिकली फॉलो करें तो इससे हम काफ़ी हद तक लोगों की जान बचा सकते हैं और लीवर का फर्दर कमज़ोर होना बचा सकते हैं। जब भी इस तरह की प्रॉब्लम हो तो इन चीज़ों को समझना और फॉलो करना ज़रूरी है ताकि लीवर आगे के लिए सेफ रहे। धन्यवाद।